ये गाइज हलो वेलकम बैक माई चैनल तो कैसे आप लोग सब अच्छे हैं तो मेरा मॉर्निंग का जो है काम कारूट ये ऐसा होता है कि मैं सुबह उड़ते हूँ तो पहले चाया बनाती हूं नस्ता बनाती हूं क्योंकि वो रिकोर्ड हम करने पाते हैं भाग दोर में क्योंक कि यहां सब को जाने के बाद सारा कुछ होने के बाद सभी चले जाते हैं बेटा और हस्बन तो मेरा काम होता है सारे बैड ठीक करना बैडरूम को सरियाना क्योंकि दोनों इतने जल दिन जाते कि पूरा समान बिखार कि इधर कपरा उधर कपर सभी फेकवा के एक दम तहस न कर देता है तो उसको मैं ठीक करती हूँ बाद में तो मैं बाद में ठीक कर रही हूँ बेडरूम अड मैंने ठीक कर दिया है अब मैं सोफा को ठीक कर रही हूँ क्योंकि हॉल में भी इधर उधर सब भी हो जाता है सोफा कवर बैठ के मतलब इधर उधर करती रहता है तो खीस सब्सक्राइब करने के बाद मैं कुछ वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे मौयल के स्टोरेज फुल हो जाता है इसलिए और सुबह का तो जल्दी जल्दी रहता है तो नहीं कर पाती हूँ अब यहां हम सब सोफा कवर सेट कर देंगे मैंने डवल का कर देंगे आप सिंगल कर दें कि यह मेरे हॉल मेरा तैसे बैठता है तो इसको भी खर जाता है तो इसको भी पुरा इदर उधर वह करके छोड़ देता है पूरा तो मैं इसको भी सरिया देती हूं सब को जगा पकड़ देती हूं फिर से उसके बाद इसका फिलो फिलो सा हम सेट कर देते हैं क्योंकि मेरा तो सुबह का यही रूटिंग होता है जाने के बाद कि सब चला गया तो अब हम यहां एक कीचन में कीचन में हम अपने लिए पराठा बनाएंगे जो हम नाज तक खाएंगे तो जल्दी जल्दी से में अपना पराठा को बेल लेते हैं कि उसके बाद सेक लेंगे इसके बाद हम पुरा किचन का सफाई करेंगे अभी जितना हम खाना पकाते पुरा गंदा हो जाता है क्योंकि ब्लैक है पुरा पच्टा नहीं है गंदा और मेरा चूला भी ब्लैक है तो गंदा पच्टा नहीं है अभी सब को हम साफ करेंगे चूला को भी पोचेंगे बड़ा था बनाए हूँ और सिक्रा है हमें गी डाल देती हूं और दीरे ज़िसको पकाऊँगी यह पकने के बाद मैं इसको साइड कर दूंगी उसके बाद मैं किजन के सफाई में भीर जाती हूं उसको धिरे साफ कर लेंगे सबको मेरी हाल है कि अभी मैं जल्द जल्द करने पाते हूं बहुत दिक्कते होते हमें